नमस्कारम रेजनों आप देख रहे हैं सुटी पार्ट साला अपसी का बहुत बहुत स्वागे थे आज इस सांदार प्रांगड में बहुत दिनों बात मैं तो आया था गाउंड डिपोर्टिंग के लिए और यहां पे कुछ सर से मुलागात होगी जो की डिवी की फिलोस्पी पर बात हो रही है तो पूरी जो डिटेलिंग है वो तुम मुझे भी नहीं पता है लेगिन बहुत अच्छा है कि सुबह सर पर सर भी हमारे साथ जुड़े हो हैं सर हम सबसे पहले चाहेंगे कि आप इस पूरी प्रोग्राम बारें बताहिए तो प्रोग्राप हमारे फिलोस प्रोग्राइब और इस कारेकरव में हमने मैक्सिमम इंडिया के लगवक चारों तरफ से लोस परस को और रिस्ट परसर को आपन्सित किया है जो सारे बच्छे जो इंटेट भी हो रहा है और जहां तो मैं संदेश कुरुब में संदेश ही देना चाहता हूं कि लास्पी चि सब्सक्राइब नहीं है तो इसलिए जो इस बीसे को अधिक सरी बढ़ाव देनी क्या हो सकता है सर आज की सेमिनार में लगबख कितने इंवर्सटी पच्छे जो हैं अधर स्कॉलर्य या स्टुडेंट्स पार्सपेट के बच्छे में उसके सारे इकॉलोजिस के बच्छे है सब्सक्राइब बच्छे को लोग जब बारा में तक इसको पढ़ाया नहीं जाता है सबसे पहले यूजी में इसको इंटर्डूस किया जाता है बच्छे इसको बाकी सब्चेख से साथ कैसे पढ़ा ही करें और यह जीएवन में कितना जादा ल्गवाप्वल एककितना एक क। इसके लिए जूरब सुसाइटिय की कि इसन की वृष कि सब्सक्राइस गनाए करूकि देशन उन्सान वार सकता ऐ ग्योंकि दर्सन जो है कि इन्सान बनाता है क्योंकि ऑन आप कोई भी काम क्யेल प्रतिय केंदेया तो स्थे बहुति प्रोप名ूज होते हैं उसके पहले हैं तो बहुत अच्छा रहा था और जहां तक आपने कमडिक्शन के बाद किया तो कमडिक्शन के फिल्ड में हमारे सिविल में आप देखेंगे हम लोग देखता हूं कि हर बच्छे के अंदर इसकी प्रतिक के अंदर पाए जाती है तो हम अगर संस्ताओं के माध्यम से गवर्मेंट की पॉर्सिस के माध्यम से अगर इस बढ़ावा देते तो बहुत अच्छा रहता समाज के लिए बहुत अच्छी बास सर ने बदाई सर इक दो पॉइंट्स ओडिस करेंगे लेकी सोसल मेडिया के जमाने में जनरली बच्चे सोसल मेडिया और इस्टेडी करियर के लोग लेकि इन सब चीजों के लिए कि यह सभी अलेमेंट्स बच्चों को करने कि डिप्रेशन में डालता है और वो डिप्रेश्ट हो जाते हैं टेंसन में चले जाते हैं सुसाइट जैसे केसे जाते हैं तो क्या फिलोसफ ही विससे जो है इन सभी समस्याओं से निजात पाने में कितना कारगर है रिक्तम बहुत अचा कोश्च्छा ने देखिए जो फिजिकल बॉर्ड है जो मेडिया है यह जो सोसल मेडिया आज की डिट म मोवाइल देख लिए जो जितनी इस तरह की चीज़ें क्या है यह मैकनाइस करने के प्रयाज किया जा रहा है यह में एक नेश्रल प्रोड़क्ट है तो अग्साल बिंग तो है लेकिन हम प्रकृति के देने जैसे हमारे इनुवेर्स में हो सारे जीवजन पाया जाते हैं सब सबको मिला के जो है एक इन्मारे बन बनता है जो पुरे दुनिया को जो है जीवीत रखे हुए है तो ऐसे परवीज में अगर हम अपने मानुप्ता को अपनी इसानियत को जो चूजे हैं अगर सको मैकनाइस कर देंगे तो यहां तक मैं समझते हूं कि अपने ही भविस्य को अपने आपको इस टेक में डालने का प्रयास हो रहा है हम अपने अस्तितु पे ही मेरे दवारा प्रयास किया जा रहा है और अस्तित में हमें के बहुत आसकता है जहां तक मैं समझता हूं कि इन्वार्मेंटल एथिक्स पूरे हमें इन्वार्मेंट के बारे में जिसमें सारी चीज़ें आती है उसके प्रती हमें एक एथिकल एप्रोच डबलब करने क्या सकता है हम पेड़ को काटते हैं हमने नीट को पुरा करने के लिए हमें नहीं करना चीए हम अनिमल को मारते हैं किसी भी इस तो बी प्रत्रीव पर प्रयास करते हैं तो एक वेस्रिंखलता उत्पन होती है इस तरह हमारे बोडी में सेर्ड़ डैमेंग हो जाता है तो कैंसर में गांटि अगरेव सका कि जहारा है इसलिए हमें इसे पीसे कुछ छूज करना है हमें इसलिए अपनी आप सकता हूं को हम एक सब्सक्राइब के तरह बढ़ना सी ताकि हमारे आने वाले पिडियां जो है हमारे प्राइब कुद्वादों का उसके उसको हमीन कांट जूम कर जाया सर का बहुत कीमति समय सब दो मिनट और लोंगा जनरली हमारे पास फिलोसफी में दो ब्रांस यह इंडियन फिलोसफी एंड वेस्टर फिलोसफी सर बस मैं चाहूंगा कि थोड़ा से इन दोनों जो पार्ट्स है अच्छा तो दोनों ही मैं मानों आप फिलोसफी वाले किसी बंधन से चुटकारणाब करना घाट लिए से लहारा कि ब्रांद में इसमें फिलोसफी को लक्त छोड़ा सा आती है तो इसको पुछ देरे के लिए ठादिया जता है तुछ दोनों तरसन जो है बहुत अच्छे हैं और सब का उच से देखेंगे आप जो टार्गेट कहा जाता है तो एक ही है अब एक लिपरेस तो गेट फ्रीडम लिपरेस तन मोच जिसको बोल सकते हैं निर्वार जिसक को दोनों को राइक करता हूं एसपेसली इंडिया की कोई भी philosophy यह जो complete नहीं हो पुरी complete philosophy अब चारवाग को लिए थे अब जो आस्तिक नास्तिक दरसन हैं किसी भी नहीं कि आजता है च्छोड़के आगे बढ़ जाते हैं बात करे तो देखो न है ने आपको लेकिन गाल इंट को मांता प्रेंटald पर शाष्म करता है जो चीजें नहीं है इसमीषवास नहीं करता हूए उसका दर्सन की सलक्राई कि आपको लेकिन वही चारवाग कुछ प्रमाण है जो हमारे स्विस में बड़े-बड़े एक्जाम निशन में आते हैं तो उसको समझने का अलग तरीका है एक मेडिलिजम के बात करता है वह तो उसके बाद बहुत इंपोर्टन से थेंकिस्ट आपने इतना अपना कीमति समय दिया जबकि सरकाश्ट इस वाल में बहुत सांदार बहुत बड़ा सेमिनार चल रहा है जो नेशनल लेवल पर समिनार और अच्छी बात यह है कि FMC के भी बहुत सारे स्कॉलर और चीप गेस्ट भी यहां प् है चोटा है सुखी परिवार है सुखी परिवार मुझे बहुत अच्छा लागा थेंकियो सो मैं सब्सक्राइब करें